नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम chunav chakra में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियाँ तेज हो गई हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे एक और बड़े चुनाव की। जी हां, उत्तर प्रदेश के नगर निकाय चुनाव की। यह बड़ा चुनाव है। बड़ा चुनाव क्यों है कि इसमें प्रदेश के नगर महानगर से लेकर गली मोहल्ले तक कवर होते हैं, यानी हर मोहल्ला यानी वार्ड चुनाव में सीधे तौर पर सक्रिय होता है। दूसरी बड़ी बात यह कि यूपी जैसे बड़े राज्य में यह चुनाव बिल्कुल 2024 के आम चुनाव के मुहाने पर हो रहा है। यही वजह है कि सत्तारूढ़ भाजपा से लेकर Samajwadi party, Bahujan Samaj party, RLD, Congress सभी पार्टियाँ इस चुनाव में सीधे तौर पर कूद गई हैं। तो आप समझ रहे होंगे कि यूपी लोकल बॉडी यानी नगर निकाय के चुनाव इतने महत्वपूर्ण क्यों हो गए हैं। इसलिए आज हम chunav chakra में यूपी नगर निकाय चुनाव की बात ही करेंगे। इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं खास मेहमान, यूपी की राजधानी लखनऊ में मौजूद वरिष्ठ पत्रकार शरत प्रधान जी। साथ ही स्टूडियो में मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी रवि दुबे। तो शुरू करते हैं chunav chakra. उत्तर प्रदेश में सात सौ बासठ नगर निकाय हैं, जिसमें से 760 निकायों पर चुनाव होने हैं। इन चुनाव के लिए मतदान दो चरणों में 4 मई और 11 मई को होंगे, जबकि नतीजे कर्नाटक विधानसभा चुनाव के साथ ही 13 मई को आएँगे। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि जिन 760 निकायों में चुनाव होने हैं उनमें 17 नगर निगम हैं, एक सौ निन्यानवे वन नाइन नाइन नगर पालिका और 544 नगर पंचायत अध्यक्ष की सीटें शामिल हैं। इसके अलावा करीब तेरह हजार वार्ड पार्षद और सभासद पद के लिए भी चुनाव होने जा रहे हैं। तो आपने, आप जान रहे हैं कि ये कितना बड़ा चुनाव है। तो हम बात करते हैं अपने वरिष्ठ साथियों से। तो रवि, जैसे हमने बताया अपने दर्शकों को कि ये बहुत बड़ा चुनाव है, नाम है लोकल बॉडी, लेकिन ये इतना ज़्यादा बड़ा चुनाव है यूपी जैसे राज्य के लिए इतना महत्वपूर्ण है, और यूपी क्योंकि पूरे देश की राजनीति को प्रभावित करती है, और जैसे मैंने कहा कि 2024 से पहले ये यूपी में सबसे बड़ा चुनाव होने जा रहा है।
जी बिल्कुल।
तो आप जरा मुझे बताइए कैसी राजनीति चल रही है, कैसी तैयारियां चल रही हैं, और ये चुनाव बहुत पहले होने थे, इसमें आरक्षण वाला मुद्दा था, फिर इसमें देर हुआ, कोर्ट का हस्तक्षेप हुआ, ये सब इस समय आप किस तरह का माहौल देख रहे हैं यूपी में इस चुनाव को लेकर?
देखिए अ, अ, ये ज़ाहिर बात है कि ये लोकल बॉडी चुनाव हैं, लेकिन क्योंकि उत्तर प्रदेश के चुनाव हैं और सात सौ बासठ निकाय पर चुनाव हैं, तो इसलिए अ, ये अ, लोकसभा चुनाव से पहले होना बेहद महत्वपूर्ण हो जाते हैं और सारी राजनीतिक पार्टियाँ इसे एक तरह से सेमीफाइनल के तौर पर देख रही हैं, क्योंकि ये चुनाव गली मोहल्लों में, वार्डों में और मेयर्स के लिए ये बेसिकली जो ग्राउंड से जुड़ी हुई बिल्कुल जनता है, उनसे उनके जुड़े हुए जो काम हैं, जैसे नाली सफाई हो गया, मच्छरों की परेशानियां हो गई, बड़ी बीमारियां हो गई, जो गली मोहल्लों के स्कूल हो गए, इन तमाम तरह की जो समस्याएँ हैं, जो लोग उनसे परेशान हैं, अब इस तरह को देखने के लिए, इन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए चुनाव होते हैं और पार्षद चुने जाते हैं, मेयर चुने जाते हैं।
तो ये सात सौ बासठ थे, इस बार 760 पर ये वो चुनाव होगा।
जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
आ, तो इसमें कुछ नगर निगम भी बढ़े हैं इस बार, नगर पालिका भी जरा जानकारी दीजिए।
बिल्कुल। अ, इसमें अ, जो नगर निगम की एक सीट अ, मेयर के लिए बढ़ी है शाहजहांपुर में, तो जो शाहजहांपुर की सीट बढ़ाई गई है उसे भी आरक्षित किया गया है। और जैसे आपको पता ही होगा और जनता को भी पता है कि चुनाव ये दिसंबर महीने में ही हो जाने थे पिछले साल, लेकिन ये आगे का खिसक गए क्योंकि आरक्षण के मुद्दे पर काफ़ी वक्त लग गया, सरकार अपनी दलीलें पेश करती रही, विपक्ष के अपने अपनी तकरीरें थीं, तो इसमें काफ़ी वक्त लगा और फिर आखिर में जब फैसला आया तब ये हुआ कि भाई अब चुनाव करा देने चाहिए। और एक तरह से देखा जाए तो इसमें मौजूदा जो सरकार है, जैसे भाजपा है, उसकी भी अपनी राजनीति है कि कब एक वक्त होता है सही चुनाव कराने का, क्योंकि हम देख रहे हैं कि तेरह ही मई को उधर कर्नाटक में भी लोग व्यस्त हैं और इधर उत्तर प्रदेश का इतना बड़ा चुनाव है, एक ही दिन नतीजे आने हैं। तो जैसे एक कहावत है कि सब मतलब एकीकरण वाली जो बात होती है, इसको कहीं ना कहीं आप मतलब एक पूरा अगर बड़ा दायरा देखेंगे तो आपको ये चीज़ें नज़र आएंगी इसमें। इसके अलावा इसमें मैटर मुद्दे बहुत करते हैं। वैसे तो यहाँ पर अभी पिछले कई सालों से यहाँ पर भाजपा बनी हुई है, पिछले साल भी भाजपा ने अच्छा प्रदर्शन किया था।
लेकिन नगर निगम में खास तौर से नगर पालिकाओं में उसका कम हस्तक्षेप था और वार्ड मेंबर और वार्ड सभासद जो है एक तरह से उसमें और उसके कम वो था।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो एक शहरी क्योंकि पार्टी एक तरह से पहले मानी जाती थी, लेकिन अब चीज़ें बदल भी रही हैं, तो कैसे देख रहे हैं आप?
बिल्कुल अब आ, इसकी अगर आपने बदलाव की बात की है तो आ, मैं बता दूं कि शहरी इलाकों में आ, पिछड़ा समाज जो है उनकी संख्या सवर्णों से और जैसे क्षत्रिय हैं या वैश्य हैं इनसे थोड़ी कम है और इन्हें साधने के लिए ये पार्टियां बहुत मेहनत करती हैं। बेसिकली मुसलमानों का बड़ा अच्छा समीकरण है यहाँ पर। तो हमने पिछले दिनों देखा कि जो भारतीय जनता पार्टी वो बाकायदा एक मुसलमानों के लिए भोज आमंत्रित कर रही है, उसमें खास तौर पे महिलाओं को लेकर के आ रही है।
जी, आपने रिपोर्ट भी की कि कोई ये सहबोझ कुछ हो रहा है,
बिल्कुल। बिल्कुल सहभोज हो रहा है और उसमें खास तौर मुस्लिम महिलाओं को बुलाया जा रहा है। अब आप इस अब आप इसको कंपैरिजन करिए कि रमज़ान का महीना चल रहा है, सहभोज चल रहा है और मुस्लिम महिलाओं को वहाँ पर आमंत्रित किया जा रहा है, यानी सीधा टारगेट है कि भाई उन वोटर्स को हमें टारगेट करना है। अब उसको भूल जाइए जो बुलडोज़र राजनीति होती है या वो होती है, उनको सबको भुला करके अब ये निकाय चुनाव पर जो इनको वोट चाहिए, दरअसल ये सीधा उस पर टारगेट कर
तो राजनीति बड़ी है। हम आपके से फिर इस पर और बात करेंगे, अपने और वरिष्ठ साथियों के पास चलते हैं।
बिल्कुल।
तो शरद जी, आपका न्यूज़ क्लिक में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं यूपी के नगर निकाय चुनाव की, क्योंकि बड़ा चुनाव है और यही हम आपसे जानना चाह रहे हैं, क्योंकि आप इतने वरिष्ठ पत्रकार हैं और आपने इतनी बारीकी से और करीब से यूपी की राजनीति को देखा है, देश की राजनीति को देखा है। तो मेरी रुचि, हमारी रुचि इसी में है कि क्योंकि ये चुनाव 2024 से एन पहले उसके मुहाने पर हो रहे हैं यूपी जैसे बड़े राज्य में, और गली गली मोहल्ले में राजनीति इसमें चलती है और होती है।
हम्म।
तो यूपी की दृष्टि से और देश की दृष्टि से ये चुनाव कितने महत्वपूर्ण हैं, आप बताएँ।
देखिए, इससे आपने खुद ही इस सवाल का जवाब खुद ही दे दिया है कि जिस तरीके से 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले ये पड़ रहा है और लगभग साल भर पहले, और मुझे लगता है कि ये कारण यही रहा है कि इसको थोड़ा जो बढ़ाया गया तरह तरीके से कुछ पिटिशन डाल के या कोई ना कोई बहाने से बढ़वा करके इस स्टेज तक ले आए ये। इसमें भी के पीछे भी मुझे लगता है कि रूलिंग डिस्पेंसेशन का ही हाथ रहा होगा कि जिस तरीके से उन्होंने मैनेज करी इस तरीके की चीजें कि अल्टीमेटली वो ऐसे टाइम पे हो रहा है जब बिल्कुल इसके बाद सिर्फ लोकसभा चुनाव बचता है। इसीलिए जो है ये बहुत सिग्निफिकेंट है, क्योंकि शहरी इलाकों में जहाँ ऑलरेडी bjp की अच्छी पकड़ है, वहाँ उन्हें उम्मीद है कि फर्दर इसको जो है तरी, ये देखेंगे किस तरीके से जितना ज्यादा, क्योंकि अर्बन एरिया में ही ये पोलराइज करना आसान होता है इनके लिए। अभी तक यूपी में जो रूरल बेल्ट थी वहाँ पे हिंदू मुसलमान का डिवाइड करना आसान नहीं, हालाँकि bjp ने उसे भी काफी रवा कर दिया है अपने हिसाब से, लेकिन अर्बन में उसकी ज्यादा, उसका ज्यादा स्कोप है। और इसी वजह से आप देखेंगे कि हर चीज को ये कोशिश करते हैं उसी तरफ ले जाने के लिए और ले जाने की तरफ, जिससे कि इनको पोलराइज करने में आसानी हो।
तो जैसे आपने पोलराइज कहा, अर्बन चुनाव है, लेकिन जो नगर निगम में इन्हें सफलता मिलती है या पालिका अध्यक्ष में मिलती है, उतनी वार्ड मेंबरी या नगर पंचायत में नहीं मिलती।
वो, वो यही बात है ना कि जो मैंने आपसे कहा कि नगर पंचायत में इस तरीके से जो, जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पे क्योंकि नहीं पहुँच, जैसे गाँव में नहीं पहुँच पाते हैं, वहाँ पर इनका जो ये जो मैसेजिंग है हिंदू मुस्लिम डिवाइड वाली, वहाँ इतनी नहीं, लेकिन जो शहरी जैसे मेयर्स हैं, मेयर्स में पिछली बार भी जो है मेजॉरिटी मेयर्स इनके थे, इसी तरीके से जो शहरी वार्ड्स हैं, उनमें आप देखेंगे इनकी पकड़ हो जाती का हमेशा जो प्रयास रहता है पोलराइज करने का, वो शहरी इलाकों में ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। इसीलिए जो आप देखेंगे जो हार्डकोर शहरी है, जो सेमी अर्बन है, जैसे ये जो कई अर्बन लोकल बॉडीज में जो सेमी अर्बन एरियाज़ आते हैं, वहाँ पे इतना असर नहीं कर पाते। इसीलिए जो जो मोटी मोटी पोजीशंस हैं, उन पे इनका वर्चस्व बन जाता है। यही लेकर के, चाहे वो मेयर के चुनाव, मेयर के हो, चाहे वार्ड्स हो, अर्बन वार्ड्स हो, वहाँ पे ये मैनेज कर लेते हैं लोगों को इन्फ्लुएंस करना और रोज के हिसाब से चलता है कि किस तरीके से हिंदू मुस्लिम डिवाइड का इस्तेमाल करके अपने फेवर में पोलराइज कराए हिंदू को। अभी आपने देखा भी हाल में जो यहाँ पे परसों जो atiq ahmad जो क्रिमिनल इलाहाबाद का बड़ा नोटोरियस क्रिमिनल रहा है, उसके बेटे का जो एनकाउंटर हुआ, उसको भी मुझे लगता है भरपूर तरीके से भुनाया जाएगा।
जी, मैं आपसे यही पूछना चाह रहा था, एक मिनट, मैं यही पूछना चाह रहा था शरद जी, मैं यही पूछना चाह रहा था इसके बाद कि क्या ये बुलडोज़र और एनकाउंटर की राजनीति जो है ये भी चुनाव पर फर्क डालेगी, और क्या इसी वजह से ये सब ज्यादा भी दिखाई दे रहा है? क्या ये फर्क डालेगी?
बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही बात कही है। मैं उसी पे, मैं उस खुद उसी पे आ रहा था कि किस तरीके से एनकाउंटर, आपने देखा होगा कि पिछले कुछ टाइम से एनकाउंटर और बुलडोजर जो टारगेट पे इसके हैं वो माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं, मेजॉरिटी। ऐसा नहीं है, ये औरों को भी लिया जाता है, जिससे जब इनसे आप पूछिए सवाल ये, तो ये आपको गिनवाने लगते हैं। पाँच नाम आपको जो है अस्सी नाम में पाँच नाम गिनवा देंगे कि देखिए साहब ये तो मुसलमान नहीं है। तो वो भी लेकिन मेजोरिटी जो टारगेट पे रहते हैं, चाहे वो बुलडोजर पे रहे हो, चाहे एनकाउंटर्स में रहे हो, वो इसी कम्युनिटी के लोग रहे हैं या दलित रहे हैं। ये ये भी मैं बता दूँ आपको एनकाउंटर्स के केस में, क्योंकि एक सौ तिरासी एनकाउंटर्स हो चुके हैं अभी तक योगी के छह साल के कार्यकाल में, और इस छह साल में जो ऑफिशियल फिगर है उनकी कि करीब दस हजार एक सौ सत्रह एनकाउंटर्स कर चुके हैं। और वो एनकाउंटर्स फिर पहले माना यह जाता था, एनकाउंटर का माने समझा जाता था कि पुलिस मुठभेड़ में मार दिए गए। फिर इन्होंने उसको नया तरीके से डिफाइन किया। जब शुरू में जब दस दस हजार हुए तो सब लोग पूछे कि भाई लिस्ट लिस्ट कहाँ है दस हजार लोगों की, या, या शुरू में जब हुए थे कि छह महीने में इतने हजार कर डाले, ढाई हजार एनकाउंटर, तब बताया उन्होंने नहीं साहब मुठभेड़ का मतलब, इसका मतलब मुठभेड़ होता है, सब मारे थोड़ी ना जाते हैं, इसमें इतने लोग इंजर्ड हैं, इतने लोग अरेस्ट हैं और मारे इतने के। तो उन एक सौ तिरासी लोगों में जो लिस्ट है उसमें आप देखेंगे तो आपको मिलेंगे अधिकतर मुसलमान या दलित। आपको बहुत कम ऐसा लगने लगता है कि जितने जितनी गुंडागर्दी हो रही है, बदमाशी हो रही है, वो यही लोग करते हैं और उसमें मुस्लिम ज्यादा हाईलाइटेड है।
जी, यही नैरेटिव बनाने की कोशिश है।
क्योंकि और आप मीडिया बिल्कुल बिल्कुल, ये ये तरीका है इनका नैरेटिव बनाने
आ, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, क्योंकि आपने बहुत जी ये जानना चाहूँगा मैं आपसे, क्योंकि आपने देश और प्रदेश की राजनीति दोनों को करीब से देखा है, कि हमने ये एक आम तौर पर ये धारणा भी है, क्या हम ये समझें, क्योंकि हमने देखा विधानसभा में जो वोट का पैटर्न है वो जरूरी नहीं कि लोकसभा में भी हो, तो क्या लोकल बॉडी के वोट का पैटर्न विधानसभा और आने वाले लोकसभा चुनाव को प्रभावित कर सकता है, कुछ उसका सुराग देगा क्या?
देखिए, विधानसभा का चुनाव तो अभी यहाँ है नहीं, यहाँ तो लोकसभा का है। प्रयास पूरा यही है कि कम से कम अर्बन पॉकेट्स में इसका असर पड़ जाए, और पड़ सकता भी है। वजह उसकी ये है कि विपक्ष जो है वो बिल्कुल निष्क्रिय हो चुका है। अभी तक विपक्ष में वो स्पार्क नहीं है जो कि एक इतने बड़े प्रदेश के विपक्ष में होनी चाहिए। मेन पॉलिटिकल पार्टी इस वक्त सिर्फ समाजवादी पार्टी बची है, क्योंकि कांग्रेस ऑलमोस्ट डेड पड़ी हुई है और पुनर् पुनर्जीवित करने का कोई अभी तक प्रयास नहीं दिखता है। बहुजन समाज पार्टी के बारे में आम धारणा बन चुकी है कि वो टोटली bjp के हाथ में खेल रही है। तमाम उसकी वजह हो सकती है, सीबीआई, ईडी हो सकता है, और जब आपके पास दौलत जरूरत से ज्यादा हो तो सीबीआई, ईडी, ईडी से डरना पड़ता है, और सरकार जानती है बहुत अच्छी तरीके से किस तरह इसका इस्तेमाल, उपयोग या दुरुपयोग किया जाए। तो इसलिए असर जो है पड़ने का खतरा ज्यादा है इनकी बातों का, क्योंकि नैरेटिव ये बिल्ड करते हैं और वो नैरेटिव सारे टीवी चैनल्स चलाते हैं, क्योंकि अब हर चैनल, कोई भी जो मेन स्ट्रीम चैनल है वो न्यूज़ क्लिक की तरह तो है नहीं जो सच बोले, वहाँ तो वो बोला जाता है हिज मास्टर्स वॉइस, तो जो कहलवाया जाता है वो बोलता है मेन स्ट्रीम मीडिया। और जब वो मेन स्ट्रीम मीडिया उस तरह के बोलता है तो पब्लिक में यही डिस्कोर्स चलता है कि साहब यही सही है, क्योंकि हम लोग तो वही देखते हैं। तो इन्होंने जो स्ट्रैटेजी अपनाई है वो बहुत ही उसकी काबिल तारीफ है इस उस नजरिए से कि भाई मीडिया ऐसा कंट्रोल में कर लो कि जो आप नैरेटिव चाहो वही पब्लिक में जाए और वही बन करके आम लोग उसी की बात करें। तो यही स्थिति बन चुकी है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल आपसे जी, एक आखिरी सवाल कि जैसे आपने कहा भी कि चुनाव जो 2023 तक लाए गए, ये 2022 में हो जाने चाहिए थे, उसके पीछे भी एक पूरी राजनीति, तो अभी हम ये देख रहे हैं कर्नाटक चुनाव भी हैं, 10 मई को उसके वोट पड़ेंगे, 13 को नतीजे आएँगे, और ये भी 4 और 11 मई को यहाँ, तो क्या इनका भी कोई कनेक्शन है कि उसके अगर वहाँ कुछ नुकसान हो तो यूपी की जीत में या यूपी के नतीजों में वो छुप जाए, या क्या एक कनेक्शन आप देखते हैं कुछ आपस में है?
कर्नाटक के चुनाव से अर्बन लोकल बॉडीज का कोई कनेक्शन नहीं हो सकता, लेकिन कर्नाटक के चुनाव से लोकसभा चुनाव का बिल्कुल असर पड़ता।
नहीं, वो मीडिया का जो नैरेटिव होता है, जो आपस में वैसे नहीं, जो मीडिया में नैरेटिव होगा और जो हार जीत के आंकड़े आएँगे, वो एक जो शोर होता है।
नहीं, वो तो वो तो बिल्कुल भरपूर तरीके से उसका इस्तेमाल होगा। वहाँ पे आप देखिए ना जिस तरीके से जो जो कैंपेन चलता है, एक तो मैं आपको एक चीज बता दूँ बड़ी इंपॉर्टेंट ये मीडिया के इस्तेमाल में, उत्तर प्रदेश सरकार का जो एलोकेशन है बजट का पब्लिसिटी के लिए, यानी कि जो इंफॉर्मेशन एंड पीआर डिपार्टमेंट के जरिए से होती है, वो इतना ज्यादा है कि शायद देश में किसी प्रदेश का नहीं होगा, किसी भी प्रदेश का नहीं होगा। लगभग 1200 से 1500 करोड़ का सालाना का बजट है और इसमें मुख्यतः जो है वो मुख्यमंत्री की पब्लिसिटी के लिए स्पेंड होता है। उसमें ऑडियो विजुअल पब्लिसिटी भी है, आउटडोर पब्लिसिटी भी है, प्रिंट मीडिया की भी है। अब आप सोच सकते हैं कि जब आप 2 से 4 करोड़ रुपया पर डे एवरेज का खर्च कर रहे हो, ये बताने में लोगों को कि हमने ये किया, और लोग वही मानने लगते हैं क्योंकि वही छप रहा है। बम्बार्डमेंट आप करिए एक झूठ का और थोड़े दिनों में लोग उसको सच मानने लगते हैं। तो ये एक बड़ी पावरफुल टेक्निक है जो कि सक्सेसफुली कैरी आउट हो रही है। तो इसमें ये मैसेजिंग जो है करना और आसान है। अभी आप देखेंगे कर्नाटक का चुनाव होगा, यूपी के मुख्यमंत्री स्टार कैंपेनर्स में से होंगे, वहाँ जाके और जैसे ही वहाँ की खबर यहाँ के अखबारों में इस कदर छपती है कि वहाँ पे हुआ फौरन प्रेस रिलीज इशू होता है और कई बार अखबार वाले वो डेटलाइन भी बदलना भूल जाते हैं। तो ये जो है जब आपके पास इस तरीके का कंट्रोल,
जी, तो वही मैं कह रहा था कि ये सब कि इसके आसपास ही चुनाव होना और वहाँ के और एक तेरह मई को दोनों के साथ साथ रिजल्ट आना, ये सब चीजें भी आपस में जुड़ी हैं।
हाँ सब प्लान्ड है, आपस में कनेक्टेड है।
तो बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें जी तो बहुत शुक्रिया आपका।
शुक्रिया। नहीं नहीं, बहुत बहुत
और यानी लोकसभा चुनाव भी इसको भी प्रभावित इस चुनाव के जरिए करने की एक कोशिश रहेगी और देखते हैं विपक्ष कि, किस तरह का रोल निभाता है, कैसे रिजल्ट आते हैं।
बिल्कुल
आपका शुक्रिया, धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो रवि, आपने शरत प्रधान जी को भी सुना,
जी।
जिस तरह से एक ध्रुवीकरण की कोशिश की जा रही है वोटों को प्रभावित करने की, आपने भी जैसे जिक्र किया था कि वो सहबोझ और ये सब। पहले मैं चाहूँगा कि हमारे दर्शकों को थोड़ा और आंकड़े बताएं, कितनी नगर पालिकाएँ हैं और क्या बदलाव हुए हैं चुनाव के इस बार के में, परिसीमन हुआ था और सब चीज़ें, तो कुछ आंकड़ों के जरिए हमारे दर्शकों को बताएँ कि क्या बदलाव है।
जी, जी। जी, जी। जी अ, अगर हम सीटों की बात करें तो मेरे पास एक छोटा सा ब्यौरा है कि इस बार नगर निगम की सीटें सत्रह हो गई हैं, जो पिछली बार सोलह थीं, और नगर पालिका एक सौ निन्यानबे, नगर पंचायत अध्यक्ष की पाँच सौ चौवालीस और वार्ड पार्षद तेरह हज़ार से ज़्यादा हैं। इसके अलावा जो अभी जो लेट हुए थे चुनाव, जिस कारण जो सीटें आरक्षित की गई थी उसमें ओबीसी के लिए अब 205 कर दी गई हैं और इसमें एससी के लिए 110 कर दी गई हैं, एसटी के लिए दो, महिलाओं के लिए दो सौ अट्ठासी सीटें आरक्षित की गई हैं। जो मैं आपसे थोड़ी देर पहले जिक्र कर रहा था, ये सहभोज वगैरह चल रहा है और महिलाओं को ज़्यादातर आमंत्रित किया जा रहा है, इसका ये बहुत बड़ा कारण है।
तो उसके पीछे ये राजनीति है।
बिल्कुल, बहुत बड़ी राजनीति इसके पीछे।
जी।
और कुछ अनारक्षित सीटें हैं जो 155 के करीब हैं। इसके अलावा जो आप परिसीमन की बात कर रहे थे, तो इस बार जो वोटर्स हैं वो थोड़े बढ़े हैं। इसमें चार दशमलव तीन दो करोड़ वोटर्स आ गए हैं इस बार। और पहली बार वोट करने वाले लगभग चार लाख के करीब वोटर्स नए जुड़े हैं। और जो परिसीमन की बात आप कर रहे थे कि जो कुछ ऐसे जो मतलब रूरल एरियाज़ थे, जो अर्बन एरिया, जो वो आपस में मिल गए हैं, शहरीकरण हो गया है उनका, जो पहले गाँव क्षेत्र थे अब वो शहरों में आ गए हैं, तो उनके भी करीब एक साढ़े इक्कीस लाख वोटर्स जो हैं अब वो शहरों में आ गए हैं और वो भी अब वोटर्स हो चुके हैं।
जी। जी। जो पहले ग्राम पंचायत या उसके लिए चुनाव देते थे।
हम्म, तो बिल्कुल, तो ये जो 2024 की अभी हम लोग बात कर रहे थे और जो शरद जी ने भी की थी कि भाई ये बड़ा चुनाव है और ये जो ध्रुवीकरण इन्होंने अभी शहरों में किया है, गाँव में नहीं कर पाए हैं ये हिंदू मुस्लिम, अब ये इन लोगों को शहरों में ला करके ये वही काम कर रहे हैं। हालांकि ये काम ध्रुवीकरण का तो कर पा रहे हैं, लेकिन जो दरअसल मूल काम है वो नहीं हो पा रहे हैं, वो केवल शहरीकरण कर दिया गया है, हालत उनकी गांव से भी बदतर है, परेशानी ये है। और अगर एक बार हम पिछले चुनाव की भी थोड़ा बात कर लें, 2017 में इसमें भाजपा के 14 मेयर जीत गए थे और 16 में से, और दो बसपा के थे, एक अलीगढ़ में, एक मेरठ में।
सोलह में से। जी। मेरठ में। जी। जी।
और इसमें नगर पालिका की बात करें तो भाजपा ने सड़सठ सीटें जीती थी, सपा 45 पर थी, बसपा 28 और निर्दलियों को अट्ठावन मिला था। इसके अलावा नगर पंचायत अध्यक्ष में भाजपा ने 100 जीत ली थी।
हाँ, मैं एक बार ये भी बता दूं, निर्दलीय वाली बात जो आई, आमतौर पर ये चुनाव जो लोकल बॉडी के चुनाव निर्दलीय ही लड़े करते थे, पार्टीज बहुत सीधे तौर पर इसमें शामिल नहीं होती थी, पीछे से सपोर्ट उन्हें देती थी, कहती थी हमने इसे समर्थन दिया, लोग आपस में समझ जाते थे शहर में कि भाई अध्यक्ष के लिए ये हैं और हमारा वार्ड के लिए ये bjp से है, ये सपा से, पर सिंबल और बसपा तो बिल्कुल चुनाव में उस तरह भाग ही नहीं लेती थी।
जी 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 बिल्कुल। जी जी बिल्कुल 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 जी
लेकिन क्या इस बार ये भी कुछ बदलाव हुआ है कि सिंबल भी दिए जा रहे हैं और सीधे तौर पर मतलब पार्टीज चुनाव लड़ रही हैं?
बिल्कुल, जो जो पहले से रजिस्टर्ड पार्टियां हैं, जो बड़ी पार्टियां हैं जैसे भाजपा, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी, तो ये सब अपने सिंबल पर लड़ रही हैं इस बार। और जो बाकी निर्दलीय हैं इनको
तो इस बार का रिजल्ट यानी बड़ा महत्वपूर्ण होगा।
बिल्कुल महत्वपूर्ण होगा। और सिंबल की बात इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी जो प्रधानी के इलेक्शन हुए थे उत्तर प्रदेश में, उसमें सिंबल तो नहीं दिया गया, लेकिन आपने देखा कि सीधे तौर पे पोस्टर जो छपे हुए थे उस पर छोटे-छोटे सिंबल लोगों ने ज़रूर छाप दिए थे कि ये मेरा कैंडिडेट है, ये मेरा कैंडिडेट है।
जी।
तो एक तरीके से अगर आप राजनीति देखें तो अपने सिंबल की राजनीति अब कैसे एकदम ग्राउंड ग्रॉस
जी जी जी।
जी।
लेवल पर ले जानी है, इसका बहुत एक बड़ा जो स्ट्रेटजी बना करके पार्टियाँ निकली हैं, ये बहुत बड़ी चीज़ है।
तो इस बार एक और भी खासियत बात है और कि जो नगर निगम के चुनाव हैं वो ईवीएम से हो रहे हैं, है ना, और नगर पालिका और नगर पंचायत में बैलेट पेपर रहेगा, यानी ये दोनों का इम्तहान भी रहेगा जो ईवीएम पे हमेशा आरोप लगते हैं और बैलेट पर, तो वो भी एक कंपेरिजन निकलेगा और उसका भी।
जी। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि ये चुनाव वाकई में 2024 के लिए एक कुछ ज़मीन तैयार करेंगे, एक सुराग देकर जाएंगे कि किस तरफ यूपी के वोटर या पैटर्न उसका जा रहा है और यूपी के नतीजे किस तरह होंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आ, ये भाजपा के साथ साथ सब विपक्ष की भी परीक्षा है और जनता की तो है ही कि वो ध्रुवीकृत ना हो उस तरह से, और मतलब वोट अपने इलाके, क्योंकि उसकी नाली का चुनाव है, उसकी सड़क का चुनाव है ये, और इसमें भी अगर इस तरह से बंटवारा होगा, पहले इसी वजह से सिंबल नहीं दिए जाते थे क्योंकि बहुत ज़मीनी स्तर पर बहुत उसका काम हुआ करता था। तो ये एक परीक्षा उनकी भी है कि वो किस तरह किस चीज़ को तवज्जो देते हैं।
आपने एक आपने विपक्ष की बात की तो मैं यहाँ पर एक चीज़ जोड़ देना चाहता हूँ कि अभी शरत प्रधान जी ने भी बताया कि बसपा जो है उसको लोग कह रहे हैं कि वो भाजपा के हाथों में लगभग खेल रही है, और बसपा की राजनीति शुरुआत से ही दलितों को मुख्य धारा में लाने की राजनीति रही है, लेकिन बसपा पिछले कुछ वक्त से जैसे सरेंडर होती दिख रही है। इसके बाद हमने अभी कुछ दिनों पहले देखा कि सपा जो है वो बसपा को कैप्चर करके वो भाजपा के सामने खड़ी होने की कोशिश कर रही है।
जी।
उसने इनके जो सबसे बड़े नेता थे दलितों के और जो पूर्व अध्यक्ष थे बसपा के कांसीराम, उनकी मूर्ति का अनावरण किया और अपने आप को एक बड़ा दल, दलित चेहरा और बड़ा जो दलित हितैषी पेश करने की कोशिश की है।
जी। अब देखिए कि वही मैं कह रहा हूँ कि हिंदू मुस्लिम की राजनीति के बरक्स अगर ये सर्वजन या बहुजन की राजनीति, जिसमें ओबीसी भी हैं, जिसमें दलित भी आते हैं, अल्पसंख्यक भी हैं, महिलाएं भी हैं, सब अगर ये राजनीति मुझे लगता है सक्सेस भी हो तो ये अच्छी ही बात है।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
और bjp भी अगर अपने काम के आधार पर वोट मांगे और उसे उसके काम के आधार पर वोट मिले तो इसमें भी कोई बुराई नहीं और ये एक अच्छी परिपाटी होगी। तो दर्शकों, जैसे हमने कहा कि कर्नाटक के साथ यूपी का चुनाव ये आ गया और ये पहले हो जाना था, लेकिन इसे यहाँ तक खींच कर लाया गया है। अब उसके पीछे राजनीति आप सब समझ रहे हैं। हमारे वरिष्ठ पत्रकार शरद जी ने भी इस बारे में बात की, रवि ने भी इस बारे में बात की, और अब सब लोग एक दूसरे को मतलब वोट के लिए रिझाने की कोशिशें भी हो रही हैं और तरह तरह के पासे फेंके जा रहे हैं, जिसमें सहबोझ जैसी भी चीज़ें शुरू की गई हैं, ख़ासतौर से महिलाओं को उसमें जोड़ा जा रहा है। अब इन सब का क्या फ़र्क पड़ता है, किस तरह का वोट होता है और क्या इसके नतीजे आते हैं, ये देखने वाली बात होगी। तो फ़िलहाल हमें दीजिए शुक्रिया, अगले सप्ताह फिर मिलते हैं chunav chakra के साथ।